ये क्लासेस हमने रिकॉर्ड पे लगा दिया है ताकि आपको ये वीडियो चाहिए होगी तो इस क्लासेस की वीडियो भी आपको मिल जाएगी। तो एवरीवन, मेरा नाम संतोष कुमार है, मैं बिहार पटना से हूँ। Smart Mobile Solution हमारा प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम आपको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं और किसी भी ट्रेनिंग को देने के लिए हम आपको सबसे पहले पांच दिन की फ्री क्लासेस देते हैं। ये पांच दिन की फ्री क्लासेस लीजिए, आप हमें समझिए कि मैं आपको सिखा सकता या नहीं, समझा सकता कि नहीं, और अगर आपको ट्रस्ट हो, विश्वास हो तो हमारे साथ आप जुड़ सकते हैं, और अगर ट्रस्ट विश्वास नहीं हो तो सिर्फ हम आपका ये जो एक घंटा लिए हैं उसके लिए क्षमा चाहेंगे। ठीक है, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं।
सर मैंने वो फॉर्म दे दिया है, आप एक मिनट रोक करके थोड़ा फॉर्म फिल करवा दीजिए। फिर लोग आ गए।
ओके, तो एवरीवन एक सेकेंड आप लोग अपने चैट बॉक्स में नोटिस कीजिएगा, एक फॉर्म आया होगा आपको, गूगल फॉर्म। आप लोग उस फॉर्म को क्लिक कीजिए, एक पेज खुलेगा, नाम, ईमेल आईडी दे करके एक बार आप सबमिट कर दीजिए। एवरीवन फटाफट, एक मिनट का टाइम है आप लोगों के पास, क्लास को हम स्टार्ट करेंगे। एक चैट बॉक्स में आप देखिए, आप लोगों को एक फॉर्म दिखा होगा। देखिए चैट बॉक्स में आप लोगों को एक फॉर्म दिखा होगा, एक बार दोबारा डाल दीजिए सर, चैट बॉक्स हमने डिसेबल कर रखा था, एक बार दोबारा डालिए। देखिए आ गया होगा एवरीवन आप लोगों को एक फॉर्म, क्लिक कीजिए, उसमें नाम जो भी उस फॉर्म में आपको मांग रहा है खोलिएगा तो हो सकता है आपको ऑप्शंस पूछेगा किसमें खोलना है, तो किसी में भी आप खोल सकते हैं, गूगल क्रोम में भी आप उस फॉर्म फॉर्म को फॉर्म को खोल सकते हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ आपका नाम, मोबाइल नंबर देना है, ठीक है, और आप क्या रिपेयरिंग करते हैं उस वो लिख करके सिर्फ सबमिट कर दीजिए। ठीक है, नाम, मोबाइल नंबर, आप कैसा काम सीखना चाहते हैं, सॉफ्टवेयर का काम नहीं कर पा रहे हैं, हार्डवेयर का काम नहीं कर पा रहे हैं, एडवांस का काम नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उसमें टिक करके सबमिट कर दीजिए। तीन ऑप्शंस आपसे पूछा जा रहा है, एडवांस, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। जो नहीं कर पा रहे हैं उसमें टिक करके सबमिट कर दीजिए। ठीक है, बस एवरीवन कर दीजिए और एक बार डन लिख दीजिए कि मैंने कर दिया है। ठीक है, फॉर्म खोलिए, फॉर्म खोलिएगा तो आपका क्रोम में सर्च खुल जाएगा, बस उसमें फिल कीजिए और सर्च सेव कर दीजिए। मेरा माइक्रोस्कोप मैकेनिक का है, M T seventy five T. बस एवरीवन एक मिनट और बचा है, फटाफट फॉर्म प्लीज सबमिट कर दीजिए फटाफट, जो लोग नहीं किया फटफट कर दीजिए। जो फर्स्ट टाइम आज हमारे साथ जुड़े हैं एवरीवन, फॉर्म मिला है आपको, सबमिट कर दीजिए। डन, thank you Sanju भाई, आपने कर दिया। अजय शर्मा जी thank you, और Mumtaz Alam ji thank you, Jaiveer ji thank you, आपने कर दिया, धन्यवाद। बाकी जो लोगों ने नहीं किया है कर लीजिए फटाफट। चलिए, विनायक नारायण पटेल जी धन्यवाद।
चलिए थैंक यू. ओके एवरीवन, आप लोगों को हमारा स्क्रीन आ रहा होगा, सब कर लीजिए फटाफट जी।
बिल्कुल सर।
क्लास स्टार्ट हो गया एवरीवन, और फॉर्म आप लोग फिल कर लीजिए, जिन लोग भाई ने नहीं फिल किया है फॉर्म भर लीजिए आप। आवाज आएगा एवरीवन, आवाज में कोई दिक्कत नहीं है, आवाज आएगा। आवाज तो ओके है ना इस्माइल सर हमारा?
हाँ बिल्कुल सर, ओके है बिल्कुल।
ओके ठीक है,
सर आ रहा है आवाज, स्क्रीन दिख रहा है।
चलिए ओके चलिए एवरीवन। तो एवरीवन हम लोगों का आज का जो टॉपिक है वो है 5G के तरफ, और आप देख रहे हैं कि मार्केट में हर कोई फटाफट 5G मोबाइल खरीद रहा है, और आने वाला वक्त ऐसा होगा एक आध साल दो साल के बाद हर किसी व्यक्ति के हाथ में 5G मोबाइल दिखेगा। क्या दिखेगा? 5G की फोन ही दिखेंगे। और देखिए सोचने वाली बात यह है, और मुझे अब चैट बॉक्स बंद करना पड़ेगा, आप लोग फॉर्म फिल कर दीजिए एवरीवन। चैट बॉक्स को मैं थोड़ा डिसेबल कर देता हूँ क्योंकि मैं क्लास ले रहा हूँ तो मुझे बार बार अगर नोटिफिकेशन आएगा तो दिक्कत होगा। एक सेकेंड, चैट बॉक्स, चलिए। तो कुछ टाइम ऐसा आने वाला है एवरीवन कि 100% आपके पास 5G फोन ही कस्टमर लेकर के आएंगे। और देखिए सबसे बड़ा समस्या किन के साथ है, जो मैं रियलिटी की बात करता हूँ, जो लोग charging, mic, speaker, ringer, folder, touch display, battery, body पे काम कर रहे हैं, आने वाला छह महीना साल भर में उसके लिए एक बहुत बड़ा मुसीबत आने वाला है। ऐसा मुसीबत आएगा कि वो मोबाइल फोन छूने से डरेंगे। इसलिए डरेंगे क्योंकि आजकल की जो सर्किट है वो बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट हो रहा है, धीरे धीरे इतना ज्यादा सर्किट कॉम्पैक्ट हो रहा है कि आप उसमें गलती से भी कुछ अगर इधर उधर कर दिए तो फोन सीधा डेड हो जाएगा। आज भी हो रहा होगा आपसे, मैक्सिमम फोन आप चार्जिंग बनाने में डेड करते हैं, लाइट बनाने में डेड करते हैं, यहाँ तक कि सील उखाड़ने में आप मोबाइल को डेड करते हैं। मैं हकीकत बोल रहा हूँ या नहीं वो आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो ये जो आज आपसे मिस्टेक्स हो रहा है, गलती हो रहा है, आपसे फोन डेड हो रहा है, ये किसकी गलती है? आप तो कस्टमर को बोलोगे कि अरे भैया इसका सामान नहीं मिल रहा है, ये फॉल्ट है, वो फॉल्ट है, आप कुछ ना कुछ बोल करके कस्टमर को फोन रिटर्न कर दोगे, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, जूम जो अपडेट हो गया ना, काफी सारी चीजें इसमें बदल गई है। कहाँ गया इनोवेट ऑन इनोवेशन, चलिए मैंने डिसेबल कर दिया, नहीं तो कुछ लोग स्क्रीन पे स्क्रैच कर दे रहे थे। ठीक है, तो क्या है कि हम लोग तो चार्जिंग माइक स्पीकर पे ही अभी तक रुके हुए हैं और आने वाला वक्त बहुत ही मुश्किल होने वाला है क्योंकि सर्किट बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट हो जाएगा। तो एक्चुअली क्या है कि 5G नेटवर्क को समझने के लिए भाई पहले आपको ना बेस सिस्टम समझना पड़ेगा कि नेटवर्क सेक्शन काम कैसे करती है। सिंपल सी बात में, भाषा में मैं आपको समझाता हूं कि ये जो नेटवर्क सेक्शन है कैसे चलता है। हालांकि देखिए आज का जो टॉपिक है वो बेहद एडवांस टॉपिक है, तो कुछ लोगों को हो सके कि दिमाग में हंड्रेड परसेंट डेटा नहीं आए, लगे कि ये चीज सर मेरे दिमाग से थोड़ा सा ऊपर से चला गया। तो एक्चुअली हम लोग भी थोड़ा सा इस बात के लिए मजबूर होते हैं कि हंड्रेड परसेंट बेसिक टॉपिक नहीं ले सकते हैं डेमो में, इसलिए लेंगे तो कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो मैं डेली करता हूँ, इसमें तो कुछ मजा नहीं है, कुछ नया चीज बताइए, कुछ डिफरेंट चीज बताइए। तो डिफरेंट चीज में क्या है कि फाइव जी कुछ लोगों के लिए बेस्ट लगता है और कुछ लोगों को थोड़ा दिमाग से ऊपर चला जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप एक चीज समझिए, जो अगर कोई भी आप एक नॉर्मल मोबाइल भी अपने पास लेते हैं, जैसे ये हमने एक मदरबोर्ड आपके सामने रखा है, ठीक है, एक नॉर्मल बोर्ड भी हमने आपके सामने एक एग्जांपल के लिए रखा कि इस तरह के बोर्ड में सबसे पहले आपको ये पता है कि आईसी जो है वो किस तरह से काम करता है। अगर मैं एक आईसी की बात करूं, जैसे सबसे पहले देखो यहाँ पे एक आईसी आप देख पा रहे होंगे, मेरा स्क्रीन को आप नोटिस कीजिएगा, देखिएगा यहाँ पे एक आईसी आप देख पा रहे होंगे। तो इस आईसी का सबसे पहले काम करने का वर्किंग प्रिंसिपल आपको पता है, सही सही बताइएगा। डब्ल्यूटीआर का काम करने का वर्किंग प्रिंसिपल आपको पता है, ये चीज सही से आप अपने माइंड में डिसाइड कीजिएगा, आप मन में ही खुद बोलिए यस या नो। अगर आपको मालूम है तो यस रखिए, नहीं मालूम है तो आप नो रखिए। सबसे पहले आप ये देखिए कि आप गलती कहाँ कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे नेटवर्क सेक्शन में जो मेन आईसी दूसरी आ जाती है वो जाती है हमारी फोर जी पी ए। इसको देखिए, इसके काम करने का आपको वर्क एंड प्रिंसिपल सही से पता है, और इन तीनों आईसी को एक कम्युनिकेशंस के माध्यम से मर्ज किया जाता है। अब ये तीनों आईसी एक कम्युनिकेशन के माध्यम से जब मर्ज हो जाती है तब जाकर के इसको सीपीयू एक्सेस करता है। तो जब ये प्रिंसिपल आपको क्लियरिटी से नहीं पता है तो 5G में आप हो जाएंगे जीरो, जीरो बटे जीरो। जैसे बचपन में ना लड्डू मिलता था क्लासेस में, उसमें हो जाएंगे आप लड्डू। आपको क्या लगता है Mobile Repairing कोई बच्चों का खेल है क्या कि मोबाइल आया बस ऐसे हिट मार दिए दे दिए, जैसे आप लावा कार्बन माइक्रोमैक्स में करते थे, आया ऐसे ऐसे हिला दिए कस्टमर को दे दिए, ले जाओ भाई हो गया। अब वो कहानी खत्म हो गई। इसलिए खत्म हो गई भाई क्योंकि सर्किट जो है ना वो हंड्रेड परसेंट क्या हो गया है, पेस्टेड हो गया।
सर्किट क्या हो गया है, पेस्टेड हो गया। और जब सर्किट पेस्टेड हो गई तो आप उसमें हिट नहीं मार सकते। अगर हिट मारिएगा बॉल फेंक देगा, फोन जो भी है वो भी खत्म हो जाएगा, जितना है वो भी खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको एक बार शॉर्ट वे में समझाते हैं कि भाई साहब ये नेटवर्क चलती कैसे है, तब ना बात आ जाएगी कि 5G कैसे चलती है। तो एक बार हम थोड़ा सा शॉर्ट में समझाने का कोशिश करते हैं, हो ना हो आप समझ जाएं। ठीक है, क्योंकि मेरा मेन काम है आपको ये समझाना कि कोई भी चीज चलता कैसे है। जब वो आप समझ जाएंगे कि वो चलता कैसे है, फिर आप उसमें हो रही फॉल्ट को ढूंढ पाइएगा। जैसे मैं एक, आप ऐसे नॉर्मली समझ लो, एक मोबाइल आपके पास बनने के लिए आता है और वो मोबाइल डेड रहता है। क्या रहता है वो मोबाइल? डेड रहता है, यानी बंद फोन रहता है। तो आप उस बंद फोन में सबसे पहले क्या चेक करते हैं? बैटरी। बैटरी चार्ज है कि नहीं, नहीं चार्ज है तो भाई तार सटा के बूस्ट मार लेते हैं। दूसरा में आप क्या चेक करते हैं, बैटरी का कनेक्टर शॉर्ट तो नहीं है। तीसरा में आप क्या चेक करते हैं, बैटरी लगा करके ऑन ऑफ बटन पे वोल्टेज बनता है कि नहीं, उसको दबा करके देखते हैं। तो ये जो आप अपना माइंड सेट करते हैं, ये चीज तो आपको पहले से पता है कि एक डेड फोन आए तो हमें ये सब करना चाहिए, क्योंकि वो आपने किसी से सीखा है या फिर आपने यूट्यूब पे दे करके सीखा, कहीं से सीखा। लेकिन क्या उतने स्टेप से हर चीज सॉल्व हो जाएगी? पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो आपको मैं एक बार नॉर्मली ठेठ भाषा में समझाता हूं कि ये नेटवर्क काम कैसे करता है। ठीक है, मान लिया जाए ये आपकी है एंटीना। ठीक है, मैं एकदम इजी तरीके से बताने की कोशिश करता, क्योंकि मैं चाहूं तो डायरेक्ट स्कीमेटिक्स में मैं आपको ले जा करके उसका पूरा सीक्वेंस खोल के दिखा सकता हूं, लेकिन अगर वो मैं खोल के दिखाऊं ना तो वो आपके लिए एकदम सर पे टोकरी जैसा हो जाएगा। आप बोलोगे अरे इतना मेहनत करना पड़ेगा सर जी, इतना तो मैं नहीं कर सकता, है ना। चलो ठीक है, देखो ये आपकी एंटीना है, सिंपल ही समझ लीजिए। एंटीना से जब भी सिग्नल्स आती है तो रास्ते में एक सीरीज कैपेसिटर अवश्य लगता है, और यहां से फ्रीक्वेंसी जो है, ये जो एंटीना है ना, इसको बोला जाता है टी आर एक्स। इसको क्या बोला जाता है? T R X. T R X का मतलब होता है एंटीना में से सिग्नल ट्रांसमिट भी होती है, यानी भेजी भी जाती है, और रिसीविंग का मतलब होता है लाया भी जाता है। तो एंटीना को बोला जाता है टी आर एक्स। ठीक है, T R X transmit and receiving. और एंटीना से ये जो ट्रांसमिशन होता है, इसको करवाने के लिए सबसे पहले आप मोबाइल में एक आईसी देखते हैं जिसका नाम होता है, आप कहते हैं उसको टू जी पी ए। क्या कहते हैं उसको आप? टू जी पी ए। मैं दिखाता हूं बोर्ड पे, दोनों चीज मैं आपको दिखाऊंगा साथ साथ। मैं इस आईसी की बात कर रहा हूं। देखो इस आईसी को आप यहाँ पे एंटीना लगाते हो ना, यहाँ पे मेरे कर्सर को नोटिस कीजिएगा, यहाँ पे आप एंटीना कॉइल लगाते हैं, तो ये एंटीना के सिग्नल सबसे पहले इस आईसी में आती है, तो हम इसी आईसी की बात कर रहे हैं। तो ये यही आईसी है। तो इस आईसी को मैं अपने भाषा में, इस आईसी को मैं एफ ई एम कहता हूं, एफ ई एम टेक्निकली भाषा में इसको फ्रंट एंड मॉड्यूल बोला जाता है। फ्रंट एंड मॉड्यूल का मतलब होता है कि ये सबसे पहला फ्रंट है जहां पे सिग्नल आती है, फ्रंट एंड मॉड्यूल। ठीक है, और इसके अंदर जो होता है ना एंटीना स्विच, वो इसमें इनबिल्ड होता है।
एंटीना स्विच जो है वो इसके अंदर इनबिल्ड होता है। जब नोकिया की जमाने थी ना तो एंटीना स्विच बाहर हुआ करता था, अब क्या है कि एंटीना स्विच इसके अंदर होती है। और इस आईसी में जब सिग्नल आता है तो इस आईसी के अंदर में एंटीना स्विच होता है। क्या होता है? एंटीना स्विच, ठीक है। ये एंटीना स्विच का काम होता है कि आपका जो बैंड है, जो सिग्नल्स आई है, वो कौन सा बैंड का है, हाई बैंड है या लो बैंड है। अब बोलो सर ये हाई बैंड लो बैंड का क्या चक्कर है, तो वो 2G का फ्रीक्वेंसी है या 2G पे आपने मोबाइल फोन को सेट कर रखा कि आपने 4G पे सेट कर रखा। आई बात समझ में? अगर आपने मोबाइल को 2G पे सेट कर रखा है तो ये आईसी क्या करेगी, यहां से आ रहे सिग्नल्स को एक बैंड पास फिल्टर के माध्यम से, किसके माध्यम से, एक बैंड पास फिल्टर के माध्यम से ये भेज देगा किसको, WTR को। WTR का तो नाम आपने सुना होगा, है ना, इतना बोलचाल की भाषा में अब आने लगा है WTR, WTR आप लोग सुने ही होंगे। तो ये होगी आपका WTR या SDR, है ना, WTR या SDR, ठीक है। अब इसको ये भेज देगा कौन सा सिग्नल्स, अगर आपका लो बैंड है, कौन सा बैंड है आपका, है लो बैंड, जिसको हम लोग 2G कहते हैं, ठीक है, लो बैंड। अब अगर मान लो कि आपका है हाई बैंड, क्या है, हाई बैंड है, तो ये क्या करेगा, यहां से सिग्नल्स को ये डायरेक्ट भेजेगा, यही बैंड पास फिल्टर के माध्यम से, ये जो गोल गोल में बना रहा हूं, ये भेज देगा इस आईसी को, जिस आईसी को हम लोग कहते हैं 4GPA। क्या कहते हैं इसको हम लोग, 4GPA, इसको भेजेगा। इसको मैं अपनी भाषा में कहता हूं, टेक्निकल भाषा में LMH। LMH का मतलब होता है लो मिड हाई बैंड पे ये काम करता है, जिसको आप लोग क्या कहते हो, 4GPA। क्या कहते हैं, 4GPA, power amplifier. और इस आईसी के पास आपका आता है कौन सा signals, high band, high band. और ये आईसी फिर क्या करती है, सिग्नल्स को भेज देती है WTR या SDR को, किसके माध्यम से, इस बैंड फिल्टर के माध्यम से। ओके, ये बैंड फिल्टर के माध्यम से। बस एकदम पहले छोटा सा शब्द में समझिए ये नेटवर्क चल के आ रहा है, छोटा शब्द में, आई बात समझ में। फिर हम इसका आपको विस्तार दिखाएंगे कि ये 5G कैसे एक्सेस कर लिया। पहले हम ये तो समझें कि भाई ये कैसे सिग्नल का आदान प्रदान किया, तब ना 5G को ये कैसे एक्सेस कर लिया। नहीं तो क्या होगा ना कि डायरेक्ट 5G सर के ऊपर से चली जाएगी। आई बात समझ में, ठीक है। अब यहां से समझिए कि कोई भी आपका जो सिग्नल आएगा तो ये आईसी तभी ना उस सिग्नल को एक्सेस करेगा जब इसकी रिक्वायरमेंट पूरी होगी। क्या पूरी होगी? रिक्वायरमेंट। मान ऐसे समझ लीजिए, अगर मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आता है तो अगर मान लीजिए नहीं ऑन होता तो आप बैटरी को चार्ज के लिए चेक करते हैं, मोबाइल चार्ज नहीं होता है तो यूएसबी में पांच वोल्ट चेक करते हैं। ये आप क्या चेक करते हैं? आप यही ना चेक करते हैं जी कि ये जो वोल्टेज है वो आईसी को मिलती है या नहीं मिलती है, आईसी को जा रही है या नहीं जा रही है। जब आईसी को जाएगी नहीं तो आईसी चलेगी कहां से? तो ये जो सिग्नल्स का ट्रांसमिशन है ये तभी होगा यहाँ पे जब आईसी का, सब आईसी का अपना एक रिक्वायरमेंट पूरा होगा। क्या पूरा होगा? रिक्वायरमेंट। तो अब ये आईसी क्या करेगा, इन सभी सिग्नल्स को किसको देगा, डब्ल्यूटीआर या एसडीआर को। और डब्ल्यूटीआर एंड एसडीआर किसको दे देगा, ये दे देगा आपके सीपीयू को। किसको देगा? सीपीयू को। ठीक है, अब देखिए यहां से जो पूरा नेटवर्क सेक्शंस में जो आईसी है इसका लोड किसके ऊपर है, डब्ल्यूटीआर के ऊपर। अब इसमें एक आईसी और लगी होती है आजकल के फोन में, आपने सुना होगा, ठीक है, एपीटी आईसी आपने सुना है आजकल के फोन में एपीटी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, नहीं भी सुना है तो कोई बात नहीं है, इसको एवरेज पावर ट्रैकिंग कहते हैं। अब इस एपीटी का जो कंट्रोलिंग होता है ये होता है सीपीयू के हाथ में, कंट्रोलिंग होता है इसका सीपीयू के हाथ में। तो हम यहाँ क्या करते हैं, सीपीयू बना देते हैं। यही चीज फिर आपको हम बोर्ड पे दिखाएंगे, ठीक है, क्योंकि देखिए Mobile Repairing करने के लिए ना सर्किट का काम करने का प्रक्रिया जब आपके दिमाग में छप जाएगा तब आपको Mobile Repairing करने में मजा आएगा, और जिस मोबाइल का स्कीमेटिक्स नहीं भी होगी उसको भी आप ठीक कीजिएगा। ठीक है, अब यहां से आप देखिए कि हर आईसी का अपना एक रिक्वायरमेंट है। रिक्वायरमेंट का मतलब ऐसे जो ये फ्रंट एंड मॉड्यूल है इसको भी तो काम करने के लिए चाहिए ना, वोल्टेज चाहिए ना। तो देखिए सब आईसी को काम करने के लिए क्या चाहिए, इस अगर फ्रंट एंड मॉड्यूल की बात करें तो इसको काम करने के लिए सबसे पहले चाहिए 3.80 वोल्ट, जिसका नाम होता है वीपीएच। वीपीएच का नाम सुने होंगे आप लोग, नहीं भी सुने होंगे, आगे अभी सुन लिए तो आगे आपको पूछने में आसानी होगी। उसके बाद इसको चाहिए 1.8। ये दो वोल्टेज इसका क्या है, मेन रिक्वायरमेंट है, किसका, फ्रंट एंड मॉड्यूल का। और उसके बाद ये दो वोल्टेज मिलने के बाद इस आईसी को चाहिए प्रोटोकॉल। देखो प्रोटोकॉल का मतलब क्या होता है, जैसे हम आप अभी आपस में बातचीत कर रहे हैं मोबाइल से, किसके माध्यम से, मोबाइल से हम आप बात कर रहे हैं, तो हमारे आपके बीच में क्या हो रहा है, बातचीत हो रही है, यानी डाटा का लेन देन होता है, आदान प्रदान हो रहा है, दोस्त कैसे हो, क्या खाए नहीं किए, क्या किया, दिन भर क्या किया। तो ये जो आदान प्रदान हुआ इसको भी एक प्रोटोकॉल कहते हैं। तो हम लोगों का प्रोटोकॉल का जो जरिया है वो क्या है, मोबाइल फोन है। हम मोबाइल फोन के माध्यम से एक दूसरे से बातचीत किए। लेकिन एक बात आप जानते हैं, आपके मोबाइल में जो आईसी लगी हुई है, ये आईसी भी सीपीयू से प्रोटोकॉल करती है, यानी वो आईसी जब काम करती है तो वो सीपीयू को बताती है कि सरकार हम क्या कर रहे हैं, अभी हमने कौन सा सिग्नल्स को भेजा है, कौन सा सिग्नल्स को नहीं भेजना है, कौन सा सिग्नल्स को स्टॉप कर देना है, कॉल को कब हमें एंड कर देना है, ये सब सारा सीपीयू हर आईसी को बताता है। इसमें टोटल कितने आईसी अभी आप देख रहे हो, चार IC, front end module, LMH, WTR और एपीटी, चार आईसी आप देख रहे हैं। इन चारों का कमांड सीपीयू के हाथ में होता है। ठीक है, तो सीपीयू क्या करती है, इन चारों आईसी को क्या करता है, कमांड करता है, हैंडलिंग करता है। तो पहला आईसी का तो आपका रिक्वायरमेंट पूरा हुआ 3.80 एंड 1.8। अब इसका दूसरा जो रिक्वायरमेंट होता है वो होता है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल का मतलब होता है RFFE clock and RFFE data. देखिए अब ये जो प्रोटोकॉल है ये किससे जुड़ जाती है, आपके सीपीयू से।
किससे जुड़ जाती है? आपके सीपीयू से प्रोटोकॉल कनेक्ट हो जाती है। इस प्रोटोकॉल का नाम क्या है? R F F E S C L clock, और दूसरे का नाम है R F F E data, ठीक है, डेटा। ये दो लाइन प्रोटोकॉल में हमेशा यूज होता है, R F F E clock and R F F E data. इस लाइन के माध्यम से सीपीयू उस आईसी से कमांड करता है। अब उस आईसी की कमांड होगी। अब ये जो एलएमएच है इसको भी चाहिए प्रोटोकॉल, ये भी देखिए जुड़ गया, देखिए उसी लाइन से ये भी जुड़ गया। अब यहाँ पे देखिए एक चीज, कोई अगर कॉपी पे कोई डायग्राम बनती है तो उसका एक रूल होता है कि अगर कोई लाइन ऐसे आ रहा हो और कोई लाइन ऐसे ऊपर से आ रहा हो तो ये आपस में नहीं जुड़ा होता है, इसको कहते हैं नो कॉन्टैक्ट, ठीक है। या फिर कोई लाइन इस तरह से जंप कर गया हो, इस तरह से जो हमने जंप किया, ये भी होता है नो कॉन्टैक्ट, यानी ये आपस में नहीं जुड़ा है। इसलिए अब ये मत सोचिएगा कि यहाँ जो हुआ है ना, ये जैसे आपस में ऐसे बिंदा लग जाएगा तो ये हो गया कॉन्टैक्ट। क्या हो गया? कॉन्टैक्ट। तो जब कोई डायग्राम बनती है तो ये चीज आपको समझना पड़ेगा कि कौन सा लाइन आपस में जुड़ा है, कौन सा नहीं जुड़ा है। तो ये लाइन जो है, दूसरा आईसी भी देखिए आरएफएफई प्रोटोकॉल लाइन से जुड़ गई। अब तीसरा जो एपीटी है ये भी इससे जुड़ गई। कौन सी आईसी जुड़ गई? एपीटी, ठीक है। अब आप सोचिए कि ये जो सीपीयू से आरएफएफई प्रोटोकॉल की लाइन निकली है, <clears throat> इसमें कितने आईसी कनेक्ट हो गए टोटल? एक फ्रंट एंड मॉड्यूल, एक एलएमएच और एक एपीटी, तीन आईसी इसमें कनेक्ट हो गया। तीन आईसी का क्या है, कम्युनिकेशंस हो रहा है सीपीयू से। तीन आईसी किससे जुड़ा हुआ है? सीपीयू टू नेटवर्क सेक्शंस में। अब इसके बाद जो आपका ये डब्ल्यूटीआर एंड एसटीआर है, ये स्पेशली कनेक्ट होता है, specially RFFE clock and data से। इसको भी कहते हैं R F F E clock and R F F E data. अब काफी लोगों के मन में टेंशन था कि ऑनलाइन कैसे सीखेंगे, तो देखिए ये ऑनलाइन कैसे सीख रहे हैं। साथ ही साथ ये चीज तो अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, इस चीज को हम बोर्ड पे भी आपको दिखाएंगे, मोबाइल के सर्किट पे भी दिखाएंगे, भले टाइम कम पड़ जाए वो एक अलग मैटर है, लेकिन ये चीज को जब हम इस तरह से बताते हैं तो इस चीज को हम आपको सर्किट पे दिखाएंगे, उसको माप के दिखाएंगे, आता है कि नहीं आता है। जब यही सब चीज आप सीख जाओगे तभी ना आपसे फॉल्ट बनेगा जी। ऐसे थोड़ी ना कि ऐसे देख लिया फॉल्ट बन जाएगा, ऐसे हिट मार दिए फॉल्ट बन जाएगा, नहीं, सीखना है। देखो अगर आपको जेनुअली ज्ञान चाहिए, हम कोई मैजिक ट्रिक आपको नहीं देने वाले हैं, ये समझ लो कि कोई दुनिया में मैजिक ट्रिक काम नहीं करता है, सब एक आंखों का धोखा है। बस आप जो यूट्यूब पे देखते हैं ना, ऐसे छुआ मोबाइल बन गया, उसे सब आंखों का एक धोखा है, ठीक है। हकीकत में क्या होता है, सर्किट की आपको वर्किंग प्रिंसिपल जानना है, तब आप समझ जाओगे कि वो जो है ना भाई साहब ठग लिया कि सही बात बोला, तभी आप उसको, और नहीं आप समझ पाए तो भाई चलो काला अक्षर भैंस बराबर जो हुआ ठीक है था, नहीं, एक्चुअली चीजों को आप सीखिए। अगर मैं आपको बोलूं कि बिना बैटरी का सेट ऑन कर देंगे तो आप मान लोगे कि अरे बिना बैटरी का भाई उसमें एनर्जी कहाँ से जाएगी, तो ऑन कैसे हो जाएगा, है ना। तो हर चीज का अपना एक सीक्वेंस आप समझने का कोशिश कीजिए। अब इस आईसी का जो फ्रंट एंड मॉड्यूल है इसका रिक्वायरमेंट क्या है, पूरा हो गया। ये रिक्वायरमेंट अगर इसकी पूरा हो गई तो इस आईसी का जो फर्स्ट एक बेस रिक्वायरमेंट होता है ये पूरी हो गई। इतना में ये आईसी क्या होगा आपका ऑन हो जाएगा। बाकी क्या है इस आईसी के बॉडी कंपोनेंट्स वगैरह भी है, वो सब चीज हम आपको बोर्ड पे दिखा देंगे। बशर्ते एक आईसी का जो एक मेन रिक्वायरमेंट होता है ये सबसे पहले आपको ध्यान देना है, 3.80, 1.8 NRFFE protocol. अब ये जो दूसरा आईसी आप देख रहे हो LMH, इस आईसी का रिक्वायरमेंट क्या है, सेम रिक्वायरमेंट है। क्या है, 3.80 और दूसरा में है 1.8। ये क्या है इसका सेम रिक्वायरमेंट, एक 3.80 है और एक दूसरा 1.8 है, सेम। और इसको अलग से एक वोल्टेज मिलती है किसके माध्यम से, एपीटी आईसी के माध्यम से। किसके माध्यम से, एपीटी आईसी के माध्यम से। ये देखिए कॉइल के माध्यम से, ठीक है, ये सप्लाई इसको कॉइल के माध्यम से मिलती है। इसको कहते हैं एपीटी सप्लाई या एपीटी वोल्टेज। तो ये वोल्टेज जो होता है एपीटी, वो मैक्सिमम 3.3 वोल्ट तक होती है और ये 3.80 और ये 1.8। तो आपका जो 4G PA है उसका कितना रिक्वायरमेंट हुआ, ध्यान से समझिएगा। एक तो 3.780 एक वोल्टेज, दूसरा हो गया 1.8 दो वोल्टेज, और तीसरा हो गया 3.3 वोल्ट एपीटी वोल्टेज। तो एपीटी वोल्टेज हमेशा 3.3 नहीं आती है, वो आती है 0.60 से 3.3। तो हमने 3.3 लिख लिया है और बाकी आपको अगर लिखना हो तो आप इसमें होमवर्क कर सकते हैं। एपीटी सप्लाई 3.60 से 3.3 तक मैक्सिमम होती है। एपीटी का मतलब होता है, ये जो आप ऐसी देख रहे हो, ये वाली, ये जो मैं एरो से दिखा रहा हूं आपको, ये एपीटी का मतलब होता है एवरेज पावर ट्रैकिंग। यानी कि जब आप अपने मोबाइल को लेकर के टहल फिर रहे होते हैं, चल करके बात करते हैं या गाड़ी चलाते बात करते हैं या ट्रेन में बात करते हैं, तो ये आईसी ही आपके एलएमएच को उसके अकॉर्डिंग, आपके गति के अकॉर्डिंग सप्लाई प्रोड्यूस करती है। आपका वो गति को समझ लेता है कि आप कभी टावर में आ रहे हैं, कभी जा रहे हैं, कभी दूर हट रहे हैं, कभी नजदीक आ रहे हैं, तो उस हिसाब से आपके आईसी को ये वोल्टेज कैलकुलेट करके देते रहता है। इसलिए इसको कहते हैं एपीटी एवरेज पावर ट्रैकिंग। ये आईसी भी आपके सर्किट में होती है। अब आपको पहले हम ये आईसी आपने देखा एपीटी, अब ये आईसी हम एक बार आपको पहले बोर्ड में दिखाते हैं। आपको होगा ना सर यहाँ तो दिखाए, बोर्ड में हमने नहीं देखा, आप देखे हैं बोर्ड में दिखाते हैं। देखिए हम कौन कौन सा आईसी का जिक्र किए। सबसे पहले हम बात किए थे किसका, फ्रंट एंड मॉड्यूल का। तो यहाँ पे देखिए है पीए टू जी आईसी लगी हुई, ठीक है। उसके बाद हमने जिक्र किया था फोर जी पीए का, मतलब इस वाले आईसी का, इसका ये दूसरा आईसी हो गया, ये ये जो आप देख रहे हैं 56020, ये इसको एलएमएच कहते हैं, लो मिड है, पीए होता है ये पावर एम्पलीफायर। तीसरा में हमने किसका जिक्र किया था, एपीटी। यहाँ देखो एक कोने में ये जो आईसी लगी हुई है ये शील्ड के नीचे, ये देखिए ये कौन सी आईसी है, एपीटी एकदम तन्नी गो का आईसी है, ठीक है, एकदम देखो कितनी छोटी आईसी है। और नेट वही मेरे कर्सर के सामने, मेरे कर्सर पे ध्यान दीजिएगा, यही आईसी कितना छोटा आईसी है। नेटवर्क का समझ लीजिए भाई साहब सबसे इंपॉर्टेंट आईसी है। इससे भी आपकी मोबाइल नो सर्विस पे चली जाती है, आपका मोबाइल आपका रेडियो ऑफ का भी प्रॉब्लम आता है, एपीटी एवरेज पावर ट्रैकिंग। और इसमें कंपनी देखिए मिस्टेक क्या किया है, यहाँ से थोड़ा सा सील्ड को नीचे हल्का सा पैक नहीं किया, पानी उनी जो है ना सिम ट्रे की तरफ से पानी उनी जाती है, ऐसी में चली जाती है पानी वाटर वगैरह, और इसमें चली गई ना तो ये काम करना बंद कर देगा आपका मोबाइल। अगर ये आईसी पूरी तरह से खराब हो गया तो रेडियो ऑफ हो जाएगा, बिल्कुल भी टावर नहीं आएगा। या हल्का फुल्का इसमें प्रॉब्लम आई, वोल्टेज बनाना कम कर दिया तो मोबाइल टू जी पकड़ेगा, फोर जी नहीं पकड़ेगा, फोर जी पकड़ना बंद कर देगा। तो आप डायरेक्ट आइएगा फोर जी आईसी को चेंज कर दीजिएगा, तब वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि भाई देखो वोल्टेज तो बनाने का ये काम करता है। अब देखो आईसी का इसमें क्या गलती है, जब उसको खाना ही नहीं मिलेगा, आईसी को काम करने के लिए जब भोजन ही नहीं मिलेगा तो आप उस पर नया आईसी भी डाल देंगे तो थोड़ी ना वो चल जाएगा। इसीलिए किसी भी चीज में प्रॉब्लम को पकड़ने से पहले उसका भोजन पूर्ति कीजिएगा ना कि भाई उसको वर्किंग वोल्टेज तो मिल रही है कि नहीं, उसका कंट्रोलिंग हो रहा है कि नहीं। कंट्रोलिंग का मतलब होता है ड्राइव, जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं तो आप उसका ड्राइवर हो गए। यहाँ पे हर आईसी का ड्राइवर कौन है, सीपीयू। सीपीयू उसको ड्राइव कर रहा है कि नहीं, कमांड कंट्रोल कर रहा है कि नहीं, नहीं तो वो कैसे चलेगी। हम लोग बच्चों का वीडियो गेम थोड़ी ना रिपेयर कर रहे हैं भाई साहब, मोबाइल रिपेयर कर रहे हैं। वो एक स्मार्ट चिप है। कौन सा चिप है? स्मार्ट चिप है। उसका हर एक चीज जो है एक एक सेकेंड का, एक एक पल का खबर सीपीयू रखता है। तो उसका खबर रखने के लिए आरएफएफई प्रोटोकॉल की लाइन है, वो आरएफएफई प्रोटोकॉल की लाइन चल रही है कि नहीं चल रही, ये चेक करना पड़ेगा। अब बोलोगे कि सर आरएफएफई प्रोटोकॉल लाइन कैसे चेक करते हैं, तो उसके लिए अलग तरीका है, उसके लिए डीएसओ मशीन भी है हमारे पास, उससे भी चेक होता है। नहीं डीएसओ मशीन है उसके बगैर भी चेक होती है। तो अगला स्टेप में हो गया हमारा ये फोर जी पी ए। इस फोर जी पी ए को भोजन देने का काम कौन करता है? एपीटी आईसी। वोल्टेज देने का काम कितना, पॉइंट सिक्सटी से लेकर के थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा स्टेप। तीसरे स्टेप्स में आप आ जाइए डब्ल्यूटीआर। यहाँ देखिए डब्ल्यूटीआर। अब डब्ल्यूटीआर तो भाई सुने ही होंगे, जियो में भी लगा होता है, नेटवर्क रनिंग होती है, आप उसको चेंज करते हैं, है ना, उससे भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। तो इस डब्ल्यूटीआर का क्या रिक्वायरमेंट है, अब चलिए डब्ल्यूटीआर का रिक्वायरमेंट दिखाते हैं। तो हर ऐसी आप बोर्ड पे देख रहे हैं, डब्ल्यूटीआर देखा, टू जी पी ए देखा, एल एम एच आपने देखा, कौन सा ऐसी जिसको फोर जी पी ए कहते हैं, देखिए L M H, four G P A, A P T IC आपने देखा। तो यहाँ पे हमने जो जो डायग्राम बनाया इसके अकॉर्डिंग बोर्ड पे सभी आईसी लगी हुई है। Front end module, two G P A, L M H, four G P A, A P T I C और W T R N H D R. अब डब्ल्यू टी आर का क्या रिक्वायरमेंट है, तो इसका देखिए डब्ल्यू टी आर का रिक्वायरमेंट एक, दो, तीन। ये इसका तीन जगह वोल्टेज जाता है 1.0। ये बात आज तक आपको कोई डिटेल्स में नहीं बताया होगा, ध्यान रखिएगा। डब्ल्यूटीआर पे 1.0 और 1.8 की सप्लाई तो जाती है, ये आपने सुना होगा, लेकिन ये आप बहुत कम ही लोग सुने होंगे कि डब्ल्यूटीआर पे जो 1.0 की वोल्टेज जाती है वो तीन स्थान पे जाती है। और जानते हैं उन तीनों स्थान वाले लाइन में रजिस्टर लगा होता है। मैं इसको एक बार और थोड़ा सा क्लियर करके समझा देता हूं। देखो ये रजिस्टर का सिंबल है, एक, दो, तीन, ठीक है। अब इसमें एक होता है मेन रजिस्टर और इस पे आती है कितना वोल्ट, 1.0, और आती है एक आपका 1.8, ठीक है। ये है डब्ल्यूटीआर का मेन सप्लाई। 1.0 तीन स्थान पे जाती है तीन रजिस्टर लग करके, और 1.8 एक स्थान पे जाती है एक रजिस्टर लग करके। और डब्ल्यूटीआर का आरएफएफई प्रोटोकॉल तो आप देख ही रहे हैं, ये वाला आरएफएफई प्रोटोकॉल। इसके बाद चाहिए आपके डब्ल्यूटीआर को एक कैपेसिटर सीरीज में लग करके, इसका नाम होता है डब्ल्यू टी आर एक्स ओ, ठीक है, डब्ल्यू टी आर एक्स ओ ये चाहिए आपको। ये कौन देगा? ये देगा पीएमआईसी। कौन देगा? पीएमआईसी। ये आपका क्या हुआ, एक नेटवर्क सेक्शंस में लगे हर आईसी का एक सबसे पहला बेस रिक्वायरमेंट हुआ। क्या हो गया ये? सबसे पहला एक बेस रिक्वायरमेंट हुआ नेटवर्क सेक्शन की। ये बेस रिक्वायरमेंट आपको मालूम था, ये सब सारी चीजें पहले आप ये देख लो। अगर ये सब सारी चीजें आपको मालूम था तो 5G के लिए आप रेडी हैं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। और अगर ये चीज अगर आपको मालूम नहीं है, बोर्ड पे आप इन चीजों को नहीं माप सकते हैं, चेक नहीं कर सकते हैं, 5G के लिए आप रेडी नहीं है। मैं झूठ मूठ का कह दूं कि भाई 5G मैंने पढ़ा दिया, क्या सीखा कि नहीं, मजा आया कि नहीं, बेकार है, है ना। अरे भाई जब मेरे को बी पता ही नहीं है, सी पता ही नहीं है, तो जेड कहां से मालूम होगा? ए बी सी का ठिकाना नहीं है और जेड हम कहां से जान जाएंगे? तो यही चीज है कि भाई ये मैंने पहले आपको बेसिक समझाया कि देखो भाई बेसिक में आप अभी कितना ज्यादा कमजोर हो, ये बेसिक है, तब आती है बात 5G की। तो ये सारी चीजें हमारा किसमें आ जाता है, एक बेसिक चीजों में आ जाता है नेटवर्क में। और ये सारी चीज जब आप बोर्ड पे मिला लोगे तब जाकर के आपकी नेटवर्क सेक्शन टप टप बनने लगेगी। रिक्वायरमेंट आपको पता है, अरे भाई इतना रिक्वायरमेंट है, अब आप इसको गिनती भी करोगे तो फ्रंट एंड मॉड्यूल का देखो तीन रिक्वायरमेंट, फोर जी पी ए का देख लो कम से कम तीन इधर से आरएफएफई पांच, पांच तीन आठ रिक्वायरमेंट। डब्ल्यूटीआर का देख लो, तीन एक चार रिक्वायरमेंट और दो छह और एक सात, आठ सात पंद्रह रिक्वायरमेंट। यानी कि नॉर्मली एपीटीआईसी को भी चाहिए वीपीएच, ठीक है, और एपीटीआईसी को भी चाहिए 1.8, तो कितना हो गया पंद्रह दो सत्रह रिक्वायरमेंट और दो आरएफएफई लाइन उन्नीस। यानी कि एक बात मुझे बताइए, जब आपके मोबाइल में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है तो मिनिमम बीस चीजों को मापना पड़ता है। ट्वेंटी चीज क्या आप मापते हो नेटवर्क सेक्शन में? ये ट्वेंटी लाइंस को क्या आपने आज तक फॉलो किया है? अगर किया है तो एक बार आप जरा चैट बॉक्स में यस या नो लिखिए। चलिए मैं चैट बॉक्स एक बार आपके लिए इनेबल करता हूं। कहाँ गए भाई साहब चैट बॉक्स, रुकना ही पड़ेगा। चलिए मैंने चैट बॉक्स इनेबल किया है। अब मुझे एक बार जरा आप लिखिएगा, क्या ये बीस चीज आप फॉलो करते हैं नेटवर्क सेक्शन में? फोर जी की बात है भाई साहब, फोर जी, फाइव जी अभी दिल्ली दूर है। लिखो आप जरा, कितने लोग लिख रहे हैं, लिखिए फटाफट, नो प्रॉब्लम। ओके ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए। आप लोगों ने तो चैट देख ही लिया होगा, आप लोगों ने चैट देखा ना भाई साहब? एक व्यक्ति भी ऐसे नहीं है जो इन बीस चीजों को टच कर पाते हैं, एक भी ऐसा अभी आप लोगों ने नहीं मैसेज किया, मैंने नहीं देखा। अब आप ये चीज सोचिए कि कितने पीछे हैं आप। दुनिया 5G पे जा रही है और आप 4G का सीक्वेंस आपको नहीं मालूम है, ठीक है, कितना मतलब अफसोस की बात है। और ये चीज आप बोलोगे कि कौन बताएगा आपको, यूट्यूब बताएगा। भाई यूट्यूब एक परसेंट दो परसेंट की नॉलेज देती है, ठीक है, और वो भी सभी नॉलेज को वहां से हाइड रखा जाता है, सिर्फ आपको एक सक्सेस रिपोर्ट दिखाया जाता है, सिर्फ आप एक सक्सेस रिपोर्ट देखो बस, बाकी चीजें नहीं दिखती है। अब मुझे ये जो मैंने इतना डीपली मैं आपको समझाया, इतना डीपली में आप मुझे बताओ कि यूट्यूब पे भी आप देख लो, इतना डीपली मैं आपको कौन बताता है एक एक चीज को। अब आप बोलोगे कि सर जी नहीं, तो कहीं ना कहीं तो आपको अपना एक टारगेट बनाना पड़ेगा ना कि जहां से मुझे ज्ञान अर्जन कर सके, वो भी कि हमें जेनुअली चीजों को समझाया जा सके, ठीक है। अब हम बात आ जाते हैं थोड़ा सा 5G की तरफ।
जब आप इस सर्किट्स में ये हाल है तो अब आप आ जाइए थोड़ा सा सैमसंग में। ये देखिए, ये सैमसंग है। अब सैमसंग की सर्किट्स क्या है, हमारे 4G की सर्किट से थोड़ी डिफरेंट हो जाती है, थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। अभी जो आपने देखा ओप्पो, वीवो, रियलमी, एमआई, इन सब में सेम सीक्वेंस आपको देखने को मिलेगा, लेकिन सैमसंग में आपकी जो सीक्वेंस है ये थोड़ी आपकी बदल जाती है। तो मैं इन चीजों का थोड़ा, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लो, क्योंकि मैं इस चीज को कट करने वाला हूं, हटाने वाला हूं। अगर आपको स्क्रीनशॉट किन्हीं को लेना है तो आप ले लो, हालांकि मैं ये वीडियो भी आपको भेजूंगा, ठीक है, काफी इंफॉर्मेटिव चीज आपको इससे सीखने को मिलेगी। ओके, नेटवर्क सेक्शंस का बेसिक का इसमें पूरा चीज हमने आपको कवर किया है। चलिए अब मैं इसको हटाता हूं। देखिए नेटवर्क सेक्शंस में क्या है, अभी जो आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये हमारा सैमसंग का एक नेटवर्क सेक्शन होता है कि हमारी सैमसंग की नेटवर्क सेक्शन जो है इन चीजों पे ही काम करती है, जो अभी आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं सैमसंग का। इसमें भी आप सोचोगे सर इसमें तो ऐसी काफी सारा लगा हुआ है, देखो कुछ भी नहीं लगी हुई है। जो चीज अभी हम आपको नॉर्मली अपने हाथों से बनाए थे उसमें आप बहुत बढ़िया से समझे होंगे। इसमें भी क्या है, यहाँ पे देखिए आपका ये क्या है, FEM, फ्रंट एंड मॉड्यूल, ठीक है, ये फ्रंट एंड मॉड्यूल है। इसके बाद आएंगे, इसमें है ये LMH, ये जो आप देख रहे हैं ना ये LMH है, लो मिड हाई, ये वाली आईसी, और ये आपका WTR है, इधर वाला, ये क्या है WTR। नहीं कलर आ रही है तो मैं रेड कलर में लिख देता हूँ। ये आपका FEM है, ठीक है, ये आपका LMH है और ये है आपका WTR, ये वाली जो आईसी है, ठीक है, ये सैमसंग में। तो सैमसंग के हम बोर्ड पे आपको बताते हैं, उससे आपको बेहतर आइडिया मिलेगा। ये जो आप सैमसंग का बोर्ड देखते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसमें भी आप लोगों को नहीं पता होगा कि कौन सा आईसी क्या काम करता है। ओके, यहां से देखिए ये इसका FEM है, फ्रंट एंड मॉड्यूल, ठीक है, ये, और ये इसका है LMH, लो मिड है, और ये है इसका जिसको आप लोग WTR कहते हो। और यहाँ पे जो ये देख रहे हैं ना, ये है इसका 4G PA। स्पेशली सैमसंग में 4G PA अलग होता है, अलग मतलब, ठीक है। और ये जो आप ऐसी देख रहे हो LMH, इसमें ये काम करता है 2G का और 3G का। ये 4G सैमसंग का एकदम सबसे अलग कर दिया जाता है, एकदम सबसे अलग, उसको बाकी नेटवर्क सेक्शन से कोई मतलब नहीं होता है। ओके, सैमसंग में। अब देखिए आपको थोड़ा सा ये मैं बता दूं कि ये जो सैमसंग की नेटवर्क सेक्शन या कोई भी नेटवर्क सेक्शन होता है, इसमें हमारी जो बैंड्स है उसको किस कैटेगरी में बांटा गया है। अगर बैंड को आप देखोगे तो हमारा है लोअर बैंड जो कि 600 मेगाहर्ट्ज पे काम करती है, और जो मीडियम है वो 1.4 यानी जिसको आप 1400 से 1600 मेगाहर्ट्ज कहते हैं, और जो हायर बैंड ठीक है, हायर मीडियम बैंड वो 1700 से 2100 मेगाहर्ट्ज काम करता है, जिसपे आपकी 3G वगैरह चलती है। और एक है आपका हायर बैंड जो कि है 2300 से 2700 मेगाहर्ट्ज, जो कि आपकी 4G काम करती है। और एक है आपका अल्ट्रा हाई बैंड जो कि 3.4 और 3.8 का मतलब होता है 3400 से लेकर के 3800 मेगाहर्ट्ज। इसी पे आपका मेन 5G चलती है। क्या चलती है इस पे मेन आपकी 5G काम करता है 3400 से 3800 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे, ठीक है। अब इसमें हम आपको एक चीज समझाते हैं बैंड्स का नॉलेज, कि आपको इसमें बैंड्स कैसे पता चलेगा। एक सेकंड रुक जाइए। जब आप 5G के तरफ आइएगा तो यहां पे देखिए अब आपको 5G का सर्किट दिखेगा, ठीक है। अब देखिए ये 5G और ये 4G कितना का फर्क है। ये देखिए कितना साधारण सर्किट है, ये आपके समझ में अभी नहीं है। और यहां आपको आना है, कहां आना है, यहां पे, ठीक है। ये है आपका पूरा 5G, इस पे आपको आना है ये। तो ये जो सीक्वेंस है ना, ये सीक्वेंस बहुत मजा आएगा समझने में जब आप 4G का जो अभी हम आपको बताए हैं जस्ट लाइक बना करके, वो अगर आप समझ गए तो ये चीज फिर आपके लिए आसान हो जाएगा। अगर वो चीज अभी आप नहीं समझे तो ये चीज आपके लिए मुश्किल ही रहेगा। आई बात समझ में, ठीक है। हम आज जितना पॉसिबिलिटी है लेके चलते हैं, कल होगा तो थोड़ा सा और हम इस पे आपको बताएंगे 5G में इंटर करके, ओके। एक दिन में तो पूरा नहीं खत्म हो पाएगा, कोशिश तो हम बहुत किए बट चैप्टर ही इसकी बहुत बड़ी है 5G की एंड 4G की नेटवर्क सेक्शन की।
सर एक्चुअली मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि हमारा जो यूट्यूब का जो चैनल है ना, उसमें सिर्फ चालीस पचास और सब्सक्राइबर बचा है बारह हज़ार होने में, तो लगभग यहाँ पे एक सौ साठ लोग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो मैं चैनल का लिंक डाल रहा हूँ जहाँ से वो और भी चीज़ें फ्री में सीख सकते हैं।
हम्म हम्म,
तो गाइस अब अपना हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, आपको लिंक अभी दिया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। ओके, मैं एक मिनट चैट बॉक्स को इनेबल कर देता हूँ, एक सेकेंड सर, लिंक डाल दीजिए सर। एवरीवन चैट बॉक्स में हमारा यूट्यूब चैनल का लिंक है जिसपे आपको बहुत सारी ऐसी जानकारी मिलेगी, नेटवर्क सेक्शन से लेकर के काफी सारी सेक्शंस, थर्मल कैमरा वगैरह। आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार चैट बॉक्स में लिख दीजिए कि यस हो गया, ठीक है एवरीवन, फटाफट। Thank you Ajay ji, thank you.
अच्छा, कुछ लोग पहले से कर रखे हैं, thank you, okay thank you. कर लीजिए एवरीवन फटाफट, फायदे का ही चीज है। वहां से आपको इन्फॉर्मेशन क्लास से लेकर के कोर्स वगैरह और काफी सारी आपको टेक्निकल चीजें सीखने को मिलेगा। तो इस्माइल सर सात बज के पचपन मिनट हो गए हैं, नेक्स्ट हमारी और क्लासेस है, कंटिन्यू रखें या फिर यहाँ आज लास्ट कर दें?
नहीं सर कोई बात नहीं, आप लास्ट कर दीजिए, बाकी कल से फिर से स्टार्ट होगा क्लासेस। जब तक के लिए बस दो तीन मिनट रुक जाते हैं जब तक लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं।
हाँ सब्सक्राइब कर लेते हैं। Okay thank you Anil Kumar ji. और एवरीवन एक चीज और बताइएगा, आज जो अभी आप नेटवर्क सेक्शन से जुड़े और नेटवर्क सेक्शंस का आपने जो एक सिस्टम देखा काम करने का, वाकई ही आपको कैसा लगा? ठीक लगा या फिर ये आइडिया पहले से था? जैसे हमारे एक पहले ऋषभ जी भी अभी हमसे जुड़े थे कुछ देर पहले, क्या नाम ऋषभ जी थे ना आईफोन वाले, ऋषभ भाई हमसे बात हुई थी। तो एक बार आप हमें अपना कमेंट शेयर कीजिएगा। ऋषभ जी आप सुन पा रहे हो हमें? ऋषभ ही नाम था ना?
हेलो।
हाँ, अभी आपने हमारे साथ देखा नेटवर्क सेक्शंस की एक स्टेप्स को, कौन आप थे सीरियस देखने में या कस्टमर में बिजी हो गए?
देखा देखा सर, उतना मुझे आइडिया पता है।
अच्छा, इतना पता है आपको?
टू, हाँ, two G W D R four G I C.
अच्छा अच्छा, ठीक ठीक। तो आपको फोर जी का प्रोटोकॉल पता था, आरएफएफए प्रोटोकॉल के बारे में आप जानते हैं?
हाँ
आरएफएफए प्रोटोकॉल।
सर, ऊपर से पता है आईसी कौन से, डीप नहीं पता।
अच्छा अच्छा, चलिए कोई बात नहीं है। अभी जो हमने उस आईसी का, हर एक आईसी का एक एक रिक्वायरमेंट हमने बताया, क्या ये रिक्वायरमेंट आप चेक करते हैं मदरबोर्ड के ऊपर?
हाँ सर, अभी तक तो कोई काम नहीं है।
कोई बात नहीं है, चलिए ठीक है, ठीक है, okay Rishabh ji thank you.
Thank you.
तो एक्चुअली देखिए होता क्या है एवरीवन कि जब हम किसी भी चीज के बारे में जब जान लेते हैं तब उन्हें हम इन चीजों को चेक करने की इच्छा होती है, और जब पता ही नहीं होगा तो हम उसको क्या चेक करेंगे, है ना। तो नेटवर्क सेक्शंस में आप लोगों ने आज कितना सीखा, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, आप हमें एक रेशियो चैट बॉक्स में दीजिए ताकि हमें भी आइडिया लगे कि हम आपके लिए कितना कोशिश कर पा रहे हैं किसी भी टॉपिक के ऊपर, हम कितना तक आपसे शेयर पा रहे हैं चीजों को, ठीक है। जैसे आज हमने जो चीज बताया उस चीज पे आपने कितना सीखा, जो हमने आज बताया वो आप हंड्रेड परसेंट समझ गए या फिर बीस परसेंट समझे या तीस परसेंट समझे, ये एक आप हमें रेशियो सेंड कीजिए, ठीक है। चलिए थैंक यू एवरीवन, काफी लोगों ने तो हंड्रेड परसेंट गेन किया है, बहुत बढ़िया। ओके, रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, नो प्रॉब्लम, रिकॉर्डिंग मिलेगी। चलिए thank you Mithilesh Kumar ji, thank you.
एक भाई कह रहे हैं चारों क्लास से नया मिला, भूपेंद्र जी। चलिए भूपेंद्र जी एक बार लाइन पे आ जाइए, आपसे थोड़ा बात कर लें क्योंकि आप चार डेमो ले चुके हैं। कहिए भूपेंद्र जी, अनम्यूट हो जाएंगे।
नमस्ते सर।
नमस्ते, कहिए क्या आपको आज थोड़ा डिफरेंट लगा, आपने चैट बॉक्स में लिखा?
ये आपका मैं रेगुलर क्लास में भी जुड़ा हूँ, नौ से दस पीएम का।
वाह बढ़िया।
मैं फ्री में जब आपका क्लास अ, जब एडवर्टाइज पे आता है तो लिंक करते रहता हूँ। जब आप जब क्लास फ्री का देते तो कुछ नए करके समेट देते हैं, तो जो पहला शिकायत है उसमें से कुछ नहीं मिला सर।
हम्म, हम्म, हम्म। चलिए बहुत बढ़िया। आप कहाँ से हैं भूपेंद्र जी?
सर मैं नेपाल
हाँ हाँ, आप नेपाल से हैं, चलिए बहुत बढ़िया।
का कालीकोट में।
और भूपेंद्र जी आपकी क्लासेस नौ से जो दस चल रही है, ठीक है, आप हमारे पेड क्लासेस में हैं, तो आपका क्लासेस कैसा लग रहा है आपको, आप जब हमारे साथ पेड क्लासेस में हैं तो?
जी। बहुत अच्छा लग रहा है सर, बहुत बारीकी से सिखाते हैं, जो कि जो कोई भी स्टूडेंट है सरल भाषा में सीख सकते हैं सर। अच्छा लग रहा है।
अच्छा।
जो बाकी कोई जुड़ रहे हैं, नया जुड़ रहे हैं तो उसमें भी कोई जुड़ सकते हैं।
हम्म।
मैं एक कह सकता हूँ कि जो भी सीखेंगे तो अच्छे सीखेंगे, ऐसा लग रहा है सर मुझे।
आप भी तो कभी भूपेंद्र जी बहुत संकोच में होंगे कि जुड़ना चाहिए कि नहीं जुड़ना चाहिए, कहीं फ्रॉड ना हो जाए, ऐसा तो मन में चला होगा कभी ना कभी आपको भी हमारे साथ नहीं जुड़ने से पहले।
पहले पहला चला सर, मैंने वहाँ उस पे व्हाट्सएप पे बोला भी, पैसा जब देने का रहता है तो फिर नेपाल का अ, जो ई सेवा दिए कोई ऐसा करते भी है करके को यूट्यूब में आता भी है न्यूज।
हम्म हम्म
मुझे वैसे लगा तो बाद में जब जुड़ गए तो हम सही क्लास पे है और सही सीख रहे हैं, ऐसा लग रहा है सर।
हम्म हम्म हम्म।
अभी मुझे आशा है कि दो महीने में मैं कोई अच्छा सीख जाऊंगा, ऐसा लग रहा है।
अभी आपकी क्लासेस मात्र पांच दिन ही चली है भूपेंद्र जी, पेड वाली।
जी आ, जी जी आज पास होगा।
हाँ, पांच दिन आज आपका क्लास चला है, लेकिन इस पांच दिन में आपको कॉन्फिडेंस आया है ना?
जी आ, आया है। मैं अभी सिर्फ एक कनेक्टर और फोल्डर उसी में था, अभी लगभग लगभग दस पंद्रह साल हो गया।
हम्म हम्म
मैंने गुजरात से एक फसल में एक शॉप में सीखा था थोड़ा सा, मतलब उसके बाद अपडेट नहीं हुआ था।
हम्म हम्म, ओके,
अभी अपडेट होने की जो बहुत मुझे
बेसब्री से इंतजार है।
इंतजार है सर।
जी जी मैं समझ रहा हूँ, और हिंदी बोलने में भी थोड़ा दिक्कत होता है। चलिए बहुत आपने अच्छा बोला, थैंक यू भूपेंद्र जी।
जी।
तो एवरीवन, जो, जो लोग भी चाहते हैं कि हमें पेड सर्विस में सीखना है, तो आप आज डिसीजन लो या चार दिन बाद लो या पांच दिन बाद लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट आप टेंशन फ्री रहो।
Thank you sir.
ए टू जेड आपको फोन की हम आपको नॉलेज देंगे और इसी तरह से हर सेक्शन का एक डीपली नॉलेज मिलेगा। ये तो आज हमने आपको एक बताया, कल हम आपको चेक करके भी दिखाएंगे ये सब सारी चीजें कि इनको कैसे चेक करते हैं, ये चीजें कैसे बोर्ड पे बनती है और इन चीजों को चेक करने के लिए हमें स्कीमेटिक्स का हेल्प कैसे लेना पड़ता है। क्योंकि देखो मान लो सर्किट है, उस सर्किट पे कौन सी स्थान पे कितने वोल्टेज आने वाली है, वो चीज का सही लोकेशन हमें कौन बताएगा, स्कीमेटिक बताता है। तो स्कीमेटिक से उन चीजों को बोर्ड पे कैसे डायग्नोज करते हैं, ये चीज भी हम आपको बताएंगे। तो सिंपल सी भाषा में आप समझ लीजिए कि जब तक आप किसी भी चीज को काफी बारीकी से आकर के नहीं समझेंगे तब तक आप उसका मास्टरमाइंड नहीं बन सकते हैं, ठीक है। और भी कोई लोग हैं हमारे नेपाल से जो कि अभी किसी ने चैट में लिखा था कि सीखने कैसा रहता है, एक शायद हमारे जलपा इट सॉल्यूशन है कोई, एक सेकेंड हैंड राइज कर लीजिए जिनका सवाल है। चलिए एक संदीप मलिक जी है, इनसे थोड़ा सा बातचीत कर ले। कहिए संदीप मलिक जी, अनम्यूट हो जाइए। संदीप जी आप सुन पा रहे हैं? संदीप मलिक आप अनम्यूट हो जाइए, आपने हैंड राइज किया है। संदीप आप सुन पा रहे हैं? अनम्यूट हो जाइए, आपके स्क्रीन पे एक अनम्यूट का आ रहा होगा ऑप्शंस। हाँ कहिए, कोई सवाल है?
हेलो सर।
जी मैं सुन पा रहा हूँ संदीप, कैसे हैं आप?
ठीक हूँ।
कहाँ से हैं संदीप जी?
मैं नेपाल सप्तरी से हूँ।
अच्छा नेपाल से हैं। कहिए हमारे लिए क्या क्वेश्चन है?
क्वेश्चन नहीं है, आज मैं पहले पहली बार आया हूँ यूट्यूब में देखकर, एड्स देखकर।
अच्छा अच्छा ओके ठीक है। आज फर्स्ट टाइम हमारे साथ जुड़े, कुछ अच्छा फील हुआ?
जी सर।
कुछ अच्छा फील हुआ आपको?
बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा। अपनेपन जैसा फील हुआ या फिर लगा कि नहीं भाई ऐसा ही चल रहा है?
नहीं नहीं, मेरा तो ये फर्स्ट एक्सपीरियंस था ऑनलाइन क्लास का। ऐसे ऐसे तो बहुत क्लास किया, लेकिन ये Mobile Repairing का नहीं, अलग अलग पढ़ने वाला क्लास किया।
हाँ हाँ हाँ, हम्म हम्म,
मोबाइल का फर्स्ट है ये।
सही बात है। चलिए बहुत बढ़िया। चलिए जलपा जी, आपकी अपना शॉप है, अपना फसल?
बहुत अच्छा लगा।
शायद आवाज कट रहा है। ओके संदीप जी बने रहिएगा, कल भी हमारा क्लासेस चलेगा, ठीक है?
ठीक है, ठीक है सर।
ठीक, ओके। और एक जलपा जी हैं, ओके, या जलपा जी अनम्यूट हो जाइए। जलपा, आपने मैसेज किया था।
हम्म। हेलो सर नमस्कार सर।
नमस्कार, कहिए।
अ, बढ़िया है ना सर?
हाँ हाँ मैं ठीक हूँ, अपना बताइए।
सर मैं भी नेपाल से ही हूँ।
अच्छा अच्छा, नेपाल से ही है। काफी सारे लोग नेपाल से ऑलरेडी हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
हाँ वही सर। सर मैं भी अ, ये पहला पहले बार ऐसा क्लास में ज्वाइन किया हुआ हुआ हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
अ, मैं अ, इससे पहले कभी ऐसा ट्रेनिंग कुछ भी नहीं लिया हूँ। पर कभी वो पावर आईसी चार्जिंग आईसी ऐसा आईसी थोड़ा बहुत काम भी करता हूँ, सीपीयू भी सिंगल डेकर का थोड़ा बहुत काम करता हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, कर लेते हैं बिल्कुल।
तो ऐसा ट्रेसिंग के लिए उतना बढ़िया नहीं था।
हम्म हम्म
सीखने के लिए तो बहुत चाह रहा था पर भी फिर भी टाइम ही नहीं मिलता है ना यार दुकान से बाहर जाने के लिए।
हम्म हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म।
इसलिए अ, सोच रहा हूँ ऑनलाइन सीखना, ऑनलाइन कैसा रहेगा वही पूछना था।
नहीं नहीं, बेस्ट है ऑनलाइन में। जैसे देखिए आज हम आपको जो चीज बताए थोड़ा सा कुछ तो माइंड में आया ही होगा, है ना। ये चीज तो आप मोबाइल में ऑलरेडी ये सेक्शंस देखे हैं, फ्रंट एंड मॉड्यूल और आपका ये four G P A A P T.
हाँ हाँ
तो आज हमने इन चीजों को दिखाया, कल हम इस चीज को थोड़ा सा लाइव चेक करके भी आपको दिखाएंगे। तो होता क्या है ना कि इसी तरह से हम लोग सीखते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ये तो यहाँ पे आपको बोलने का मौका इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि यहाँ पे काफी सारे लोग हैं तो हम माइक को बंद रखते हैं।
हाँ
बट जो पेड क्लासेस चलेगी वहां पे आपका माइक हमेशा अनम्यूट रहेगा, जब मर्जी आप जो चाहे पूछो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप आराम से सीख लेंगे।
हाँ।
इसी चीज को तो एक्सपीरियंस करने के लिए ये क्लास चलाना हमारा मकसद है, वो भी पांच दिन फ्री में।
सर अगर हम हाँ, सर हम अगर वो पेड क्लास ज्वाइन करेंगे तो कितना लगेगा अपने उसका चार्ज?
पेड क्लासेस का जो चार्ज है वो बहुत ही कम है, लेकिन आज उसकी प्राइस अनाउंस नहीं होगी, वो होगी कल नहीं परसों, ठीक है। फिलहाल भी अगर आपको चाहिए प्राइस तो आप चैट बॉक्स में नंबर डाल दीजिए, आपको प्राइस बता दिया जाएगा व्हाट्सअप करके।
अच्छा। हाँ
बहुत ही छोटा प्राइस है, बहुत ज्यादा कोई ऐसा प्राइस नहीं है, अरे पंद्रह हजार भी नहीं है, दस हजार भी नहीं है, उससे कम ही है।
सर उसमें
<clears throat> ठीक है।
अ, सर उसमें वो सब कुछ ट्रेसिंग के के लिए आइडिया मिल जाएगा ना?
टोटल चीज उसमें सब कुछ है, पूरा का पूरा मोबाइल बेसिक रिपेयरिंग से लेकर के, जैसे कि कंपोनेंट से लेकर के पूरा का पूरा एडवांस नॉलेज तक हम आपको देंगे। ऐसे समझिए resistance, capacitor, diode, basic electronics, multimeter, यानी कि मल्टीमीटर भी हम कई प्रकार का मल्टीमीटर आपको सिखाते हैं। जैसे देखिए एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन तरह का मल्टीमीटर समझाते हैं कि हर मल्टीमीटर का हमारे मदरबोर्ड पे कैसा सीक्वेंस बनता है, कौन सा मल्टीमीटर हमें क्या आउटपुट देता है, वो सब चीज से लेकर एकदम बेसिक तहकीकात से लेकर के पूरा black pasted, white pasted, double decker, tracing, fault finding, यहाँ तक कि DSO machine, thermal camera, leakage, shorting, हर चीज ए टू जेड जानकारी आपको
तो कितना कितना टाइम का क्लास रहेगा वो?
हर दिन एक घंटा नाइट में,
अ, लगभग कितना महीना का क्लास होगा?
दो महीना प्लस।
दो महीना प्लस का।
हाँ, और
अ, अच्छा तो मैं हम्म, मैं मैं आपको वो व्हाट्सएप का नंबर भेज देता हूँ अपने उसमें अ, उसमें मुझे वो रेट का अपने, वो व्हाट्सएप कर दीजिए, ठीक है?
और अगर किन्हीं को ऑफलाइन, हाँ, चैट बॉक्स अभी हमारा खुला हुआ है एवरीवन, जिनको भी आपको कोर्स के रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए चैट बॉक्स में अपना नंबर डाल दीजिए, आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, ठीक है।
हाँ हाँ sir, thank you sir, thank you so much sir.
Okay Jalpa ji, thank you, thank you, thank you.
Okay.
तो ये एवरीवन फील होता है कि हम लोग कहाँ हैं, जलपा जी कहाँ हैं, लेकिन फिर भी बातों करने से एक अपनापन महसूस होता है, एक अपनापन फीलिंग आता है, और इन्हीं चीज को महसूस करने के लिए, समझने के लिए ये ट्रेनिंग चलती है। और पहले तो पैसे वैसे का कोई बिल्कुल जिक्र नहीं होता, पहले जिक्र होता है कि भाई आप क्या सीखेंगे, उसके बाद जब वो चीज आपके लिए पॉजिटिव साबित होती है तब जाकर के किसी भी फीस वीस की बात होती है। जब तक कोई चीज आपके लिए पॉजिटिव ही नहीं फील होगा तो क्या फायदा। अब जब हमें भाई ये प्रोडक्ट की जरूरत ही नहीं है तो खरीदने का कोई फर्ज ही नहीं बनता है ना। तो आज के लिए एवरीवन बस इतना ही। आठ बज के सात मिनट हो गया है, नौ बजे से हमारी अगली क्लास है। जिनको भी लगता है कि मुझे पेड कोर्स की जानकारी चाहिए पर्सनल में, तो अभी उनको पर्सनल में मिलेगा। कल के बाद पेड कोर्स हम आपको ग्रुप में अलाउंस बताएंगे, क्योंकि हम अभी ग्रुप में इसलिए नहीं बोलना चाहते हैं एवरीवन, लोगों को लगेगा सर आप तो पैसे की बात कर रहे हो, इसीलिए नहीं मैं अभी बोलूंगा। अभी पहले आप फ्री क्लासेस एंजॉय करो, मजा आए तो पेड कोर्स का बात करेंगे। और जिनको मजा आया कि नहीं सर मुझे मजा आ रहा है, मुझे मालूम है कि मैं सीखूंगा, तो आप चैट बॉक्स में अपना नंबर डाल दो, ठीक है। चैट बॉक्स में अपना नंबर शेयर कर दो, आपको पर्सनल में हम इंफॉर्मेशन भेज देंगे। और नहीं जिनको अभी और वेट करना है, समझना है कि नहीं सर मुझे अभी और इंतजार करना है, समझना है, तो आप इंतजार करो, कोई टेंशन नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हम आपके लिए ही तत्पर हैं, ठीक है। दो मिनट और एवरीवन, चैट बॉक्स में फटाफट अपना नंबर शेयर कर लीजिए, पर्सनल में आपको कोर्स डिटेल भेज दिया जाएगा। तब तक चलिए एक आदमी से और बात कर लेते हैं। एक हमारे जीनियस है आईफोन के, जीनियस कहिए, आपका तो नाम जीनियस लिखा हुआ है तो हम तो जीनियस ही बोलेंगे। अनम्यूट हो जाइए, अनम्यूट हो जाइए। आप सुन पा रहे हैं हमें? आप सुन पा रहे हो जीनियस?
बोलिए ना सर।
कहिए, आपका हैंड राइज था इसलिए हमने अनम्यूट किया। कहिए, हमारे लिए कोई आदेश है, कोई कोई क्वेश्चन है?
क्वेश्चन कोई नहीं सर।
ओके चलिए। अच्छा, आज आ, आ, आप रिपेयरिंग कर रहे हो अभी आप जीनियस?
हाँ कर रहा हूँ ना सर।
कर रहे हैं, ठीक है। आईसी लेवल का काम करते हैं?
नहीं ऐसे लेवल का भी नहीं।
अच्छा ठीक है। आज जो मैंने इंफॉर्मेशन दिया आपको कुछ उसमें पॉजिटिव आपको लगा कि हमारे लिए कुछ अच्छा है?
अच्छा है।
चलिए थैंक यू जीनियस जी, इसी तरह से बने रहिएगा लगातार हमारे साथ। अभी पांच दिन तक हम लोग लाइव रहेंगे, ठीक है, डेली शाम में सात से आठ, ठीक है।
ठीक है। ठीक है ठीक है सर।
ओके थैंक यू आने के लिए जीनियस।
हो ठीक है सर।
और किन्हीं का कोई क्वेश्चन है तो हैंड राइज करते। चलिए एक मोइन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मोइन शेख जी, कहिए सर, सुन पा रहे हैं?
जी सर नमस्कार। Yes sir.
नमस्कार, कहिए मोइन जी, कैसे हैं?
जी सर बढ़िया, आपके?
हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कहाँ से हैं मोइन जी?
सर मैं महाराष्ट्र से हूँ।
अच्छा, महाराष्ट्र से हैं,
मैं पिछली बार भी आपका ज्वाइन किया था फाइव डेज का।
बढ़िया।
मैं और भी कई दो तीन इंस्टीट्यूट का ज्वाइन किया हूँ, जैसे दिल्ली, हैदराबाद।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे आपके पास आपका ही बढ़िया लगा, बहुत चीज़ भी अच्छी लगी और जो आपका सिखाने का जो टेक्निक है बहुत जल्दी समझ में आता है। और जैसे कि खा, खान सर सिखाते हैं तो उनकी तरह बहुत जल्द एकदम आसानी से समझ में आता है।
हम्म हम्म, हम्म। हाँ वो भी हमारे बगल से ही है खान सर।
तो सर मेरा एक प्रॉब्लम था।
हम्म हम्म कहिए।
जी, एक प्रॉब्लम था कि अभी मेरा शॉप तो नहीं है, तो मैं सीखना तो चाहता हूँ ऑनलाइन या ऑनलाइन, लेकिन मेरे पास अ, सर स्क्रैप मदरबोर्ड नहीं है, तो क्या अवेलेबल हो सकते हैं उधर?
हाँ हाँ
मैं जैसे चार्जर दे दे सकता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल, हो जाएगा हो जाएगा। हम्म हाँ हाँ हो जाएगा। इस्माइल सर दो मिनट बात कीजिए।
Okay sir. हाँ जी, और भी बहुत सारे लोग कनेक्टेड हैं, क्या सवाल आप लोग का बताइए। अमित ठाकुर जी, अनम्यूट कर सकते हैं अमित आप?
वो राधे राधे सर।
हाँ जी अमित जी बताइए क्या सवाल है आपका, हैंड रेस करा आपने।
जी। इसमें फोर जी और फाइव जी में अंतर क्या है, थोड़ा बताओगे?
जी सवाल। फोर जी और फाइव जी में अंतर क्या है? अभी तो सर ने डिटेल में बताया आपको, आप क्लास नहीं किया क्या आपने आज का?
नहीं, क्लास लिया था बट थोड़ा सा रह गया मेरा।
अच्छा, तो वो आपको देखो वीडियो मिल जाएगा। जो अभी हम लोग क्विक आंसर्स दे रहे हैं, कुछ छोटा अगर कुछ सवाल है कोर्सेज के रिगार्डिंग या फिर कुछ और आपको शेयर करना है तो आप पूछ लो, नहीं तो फिर तो अभी सर आप आएंगे तो वही डिटेल में बता सकते हैं, और नहीं तो वीडियो आप देखना, आज वाला वीडियो आप लोग को मिलेगा तो वहां से आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक है।
अच्छा, और जो जैसे दिखाते हैं लाइव रिपेयरिंग करते हो वो भी इसमें बताया जाएगा या अभी?
हाँ हाँ, लाइव भी एक दिन क्लासेस होगा, डे थ्री का जो आपका क्लासेस होगा ना, उस पे हम एक डेड फोन लेकर के आएंगे और वो आप लोगों को प्रैक्टिकल करके पूरा दिखाया जाएगा ये काम कैसे एक्चुअली करना है।
हाँ।
ठीक है, तो उसके लिए आप लोग को बस बने रहना पड़ेगा। आज पहला दिन था, दूसरे दिन और तीसरे दिन आपको आना पड़ेगा।
जी बिल्कुल।
जी अमित जी, और बहुत सारे लोग अभी तक कनेक्टेड हैं और आई थिंक आप लोगों ने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है, तो दो मिनट निकाल के आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, सो दैट आपको और भी जो भी फ्री की नॉलेज है वहाँ से आपको मिल पाए, और हमारे कोर्सेज और smart mobile solution की तरफ से जो भी अपडेट है वो भी आपको मिलती रहे। लगभग दस पंद्रह लोग और बचे हुए हैं जिसकी वजह से हमारा बारह हजार सब्सक्राइबर हो जाएगा। मैंने फिर से डाला है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब करो।
वो अभी करते हैं।
रोहित जी कुछ सवाल है आपका, बताइए रोहित। हाँ जी रोहित, क्या सवाल है आपका?
जी सर नमस्ते सर।
हाँ जी नमस्ते, बताइए।
बोल रहे सर पहले हम क्लास कर रहे थे कि किसी का कारण बस मेरा छूट गया लगभग कुछ दिन कर पाए।
अच्छा, आप हमारे यहाँ कर रहे हो क्या?
जी। तो फिर फिर से फिर से हम ज्वाइनिंग करना चाहते हैं तो मतलब जो पेड था तो उसको फिर से पे करना पड़ेगा कि उसका डि- उतना डिस्काउंट करके करना पड़ेगा?
अच्छा अच्छा, तो नहीं नहीं, वो आपको पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, आपको अपना बाकी का पूरा अमाउंट पेमेंट करना पड़ता है। ठीक है, तो आप ऐसा करो ना कि आप अपना नंबर डाल दो, या फिर आप अ, किसी टीम मेंबर से ना, ग्रुप एडमिन से कांटेक्ट कर लो।
हाँ। हाँ। हम्म।
आप ऐसा करो, आप चार्ट पर अपना नंबर डाल दो और बगल में लिख दो कि मैंने पहले क्लास किया था, मुझे रीज्वाइन करना है, तो वो आपसे कांटेक्ट कर लेंगे टीम हमारी।
नंबर डा, डाल दिए।
ठीक है।
ठीक है।
इस्माइल सर हो गया, मीटिंग इन करे, कल फिर स्टार्ट होगी।
हाँ जी सर, कोई बात नहीं, कल स्टार्ट कर।
चलिए एवरीवन, आज के लिए बस इतना ही, कल हम लोग फिर मिलते हैं इसी टाइम और डेट पे, और आप लोग जरूर आइएगा, ठीक है? हाँ सर, एक मिनट, आप लोग जरूर आइएगा कल क्लासेस में। Okay everyone, good night, take care, have a nice day. मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए।